नमस्कार दोस्तों, मैं ललन कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे YouTube channel SBI life insurance advisor में। आप में से एक व्यूअर हैं जिनका नाम मोहम्मद आसिफ जी है। मोहम्मद आसिफ जी ने सवाल किया है कि यदि Mohammad Asif ji SBI life smart wealth builder policy को लेते हैं और स्मार्ट वेल्थ बिल्डर policy में 7 साल तक पिछहत्तर पिछहत्तर हजार रुपये प्रीमियम के रूप में देते हैं तो उन्हें 7 साल बाद कितना रुपया वापस मिलेगा। तो वैसे व्यूअर जो मोहम्मद आसिफ जी द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब जानना चाहते हैं, इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और सुनें। इस वीडियो में आपको SBI life smart wealth builder policy के ऑफिशियल पेज पर दिए गए कैलकुलेटर के माध्यम से कैलकुलेट करके आपको जानकारी दी जाएगी कि यदि आप SBI life smart wealth builder policy में 7 साल तक पिछहत्तर पिछहत्तर हजार रुपये जमा करते हैं तो Policy Term के पूरा होने पर आपको कितना पैसा मैच्योरिटी बेनिफिट के रूप में मिलता है। तो कृपया करके वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और सुनें ताकि आप लोगों को कैलकुलेटर का प्रयोग करना आ जाए और कैलकुलेटर का प्रयोग करके आप अपने लिए एक बेस्ट ऑप्शन का चुनाव कर सकें। सबसे पहले हम लोगों को अपने सिस्टम में, मोबाइल में, लैपटॉप में SBI life smart wealth builder policy का ऑफिशियल पेज ओपन कर लेना है, जैसा कि आप सभी के सामने स्क्रीन पर ओपन हो रखा है। यदि आप SBI life smart wealth builder policy के ऑफिशियल पेज को अपने मोबाइल फोन में ओपन करते हैं तो सेटिंग को डेस्कटॉप मोड में कर लेना है। इस पेज का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज को ओपन कर सकते हैं। पेज ओपन करने के बाद जब हम थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर हमें कैलकुलेटर मिल जाता है। नेम वाले बॉक्स में आपको अपना नाम टाइप करना है और डेट ऑफ बर्थ वाले बॉक्स में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप कर देना है। जेंडर वाले ऑप्शन से आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन प्लान टाइप का आता है। यहाँ पर हमारे पास तीन ऑप्शन होता है, रेगुलर, लिमिटेड प्रीमियम और सिंगल प्रीमियम। रेगुलर वाले ऑप्शन के तहत आपको Policy Term के अंत तक एक निश्चित राशि का भुगतान प्रीमियम के रूप में करना होता है। लिमिटेड प्रीमियम वाले ऑप्शन के तहत आपको Policy Term से कुछ कम समय तक एक निश्चित राशि का भुगतान प्रीमियम के रूप में करना होता है।
और सिंगल प्रीमियम वाले ऑप्शन के तहत आपको सिर्फ एक बार प्रीमियम का भुगतान करना पड़ता है। जैसा कि मोहम्मद आसिफ जी ने कहा है कि वह 7 साल तक पिछहत्तर पिछहत्तर हजार रुपये प्रीमियम के रूप में देंगे, तो उनका जो प्लान टाइप है लिमिटेड प्रीमियम है। यहाँ मोहम्मद आसिफ जी एक बात को कहना भूल गए हैं कि यदि आप smart wealth builder policy को लेते हैं और 7 साल तक एक निश्चित राशि का भुगतान करते हैं तो उस कंडीशन में जो आपका Policy Term होता है कम से कम 12 साल का होता है, यानी कि 7 साल तक पिछहत्तर पिछहत्तर हजार रुपये ईयरली प्रीमियम का भुगतान करने के बाद आपको 5 साल वेट करना है। जैसे ही आपके Policy Term का 12 साल पूरा होगा आपको Maturity Benefit का लाभ दे दिया जाएगा। यहाँ हम Policy Term वाले ऑप्शन से जो हमारा Policy Term है हम मान लेते हैं कि मोहम्मद आसिफ जी द्वारा 12 साल का Policy Term लिया गया है, तो हम Policy Term यहाँ पर 12 साल कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में हमसे प्रीमियम फ्रीक्वेंसी के बारे में पूछा जाता है। यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन है, सिंगल और ईयरली। जैसा कि पिचहत्तर हजार रुपये हमें 7 साल तक देना है, इसलिए प्रीमियम फ्रीक्वेंसी में हमारा मोड ईयरली रहेगा। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा प्रीमियम अमाउंट का है। यहाँ पर हम प्रीमियम के रूप में पिचहत्तर हजार रुपये का भुगतान कर रहे हैं, इसलिए प्रीमियम अमाउंट वाले बॉक्स में हम पिचहत्तर हजार रुपये टाइप कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा प्रीमियम पेमेंट टर्म का है। यहाँ हम 7 साल तक प्रीमियम का भुगतान कर रहे हैं और आप लोग देख सकते हैं हमारा Policy Term 12 साल का है। SBI life smart wealth builder policy एक यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान है। इसमें जो भी पैसा आप प्रीमियम के रूप में देते हैं उसे फंड में निवेश किया जाता है। मिलने वाला बेनिफिट पूरी तरीके से मार्केट वैल्यू पर डिपेंड करता है। हमारे केस में जो भी पैसा हम प्रीमियम के रूप में दे रहे हैं उसका 100% इक्विटी फंड में जाता है, इसलिए हम इक्विटी फंड वाले ऑप्शन को 100% कर देंगे। यहाँ कैलकुलेटर में जो भी जानकारी हमसे पूछी गई थी उन सभी जानकारियों को हमने भर दिया है। अब हम कैलकुलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, हमें सक्सेस का मैसेज मिलता है। राइट हैंड साइड में हमें हमारी पॉलिसी से संबंधित पूरी जानकारी मिल जाती है। देख सकते हैं यहाँ सबसे ऊपर हमें सम अश्योर्ड के बारे में बताया गया है। स्मार्ट वेल्थ बिल्डर policy में ईयरली प्रीमियम के रूप में आप जिस राशि का भुगतान करते हैं उसका 10 गुना सम अश्योर्ड कहलाता है। सम अश्योर्ड वह अमाउंट होता है जो Policy Term के दौरान यदि पॉलिसी होल्डर किसी दुर्घटना का शिकार हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, वह अपने परिवार वालों के बीच नहीं रहता, तो Policy Term के दौरान पॉलिसी होल्डर के ना रहने की स्थिति में जो सम अश्योर्ड का अमाउंट होता है वह डेथ बेनिफिट के रूप में नॉमिनी को दे दिया जाता है। यहाँ हम ईयरली प्रीमियम के रूप में पिछहत्तर हजार रुपये का भुगतान कर रहे हैं, इसलिए पिछहत्तर हजार का दस गुना साढ़े सात लाख रुपए हमारा सम अश्योर्ड हो गया। प्रीमियम का भुगतान हम लोग ईयरली कर रहे हैं और हमारा प्रीमियम अमाउंट पिछहत्तर हजार का है। प्रीमियम पेमेंट टर्म हमारा सात साल का है और जो हमारा policy term है वह पूरे बारह साल का है। जैसे ही policy term का बारह साल पूरा हो जाएगा और मिलने वाला बोनस यदि हमें आठ परसेंट के हिसाब से मिलता है तो कुल आठ लाख इकतीस हजार दो सौ छियालीस रुपये हमें Maturity Benefit के रूप में प्राप्त होगा। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया, SBI life smart wealth builder policy में जो भी पैसा आप लोग प्रीमियम के रूप में देते हैं उसे फंड में निवेश किया जाता है। मिलने वाला रिटर्न पूरी तरीके से मार्केट वैल्यू पर डिपेंड करता है। हो सकता है मिलने वाला रिटर्न आठ परसेंट से अधिक यानी कि बारह परसेंट, चौदह परसेंट या फिर इससे भी अधिक का हो। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को कैलकुलेटर का प्रयोग करना आ गया होगा। अब आप लोग आसानी से कैलकुलेटर का प्रयोग करके अपने लिए एक बेस्ट ऑप्शन का चुनाव कर सकते हैं। और वैसे व्यूअर जिन्होंने already smart wealth builder policy को ले रखा है वे यह कैलकुलेट कर सकते हैं कि policy term के पूरा होने पर उन्हें Maturity Benefit के रूप में कितना पैसा मिलेगा। उम्मीद करता हूं आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि SBI life insurance advisor channel के माध्यम से जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिल सके। इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट टाइम एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।